हेलो अबरिवन सुमरा नाम है गौरब सु अगेन में एक न्यू टॉपिक के साथ आपके भी जा चुका हूँ और अज का टॉपिक है कि टू सी सी करने के बाद क्या करना होता राइट तो इस वीडियो में आपको मैं सटीक आंसर देने वालों कि टू सी सी के बाद आपको क्या करने के बाद हमें क्या करना होता है सबसे पहली चीज अगर आपने टू सी सी कंप्लीट कर लिए ना तो सबसे पहला जो आपको काम करना है वो करना होता है आपको अपने वाय को लिखना होता है ठीक है कि आप इस बिजनस को क्यों कर रहे हो अगर आपको यह चीज पता नही है कि आप forever के business को क्यों start क्या इसके पीछ रीजन क्या है ठीक है तब तक आप forever में success नहीं कर सकते तो why का बहुत बड़ा रोल होता है ठीक है तो सबसे पहले तो आपको अपने why को लिखना पड़ेगा सबसे पहला काम यह होता है ठीक है दूसरा जो काम होता है जो आपको टूसी के बाद करनी है उसको आपको क्या करनी आपको अपने goals को लिखना है तीन तरह के goals होते हैं short term, mid term और long term ठीक है यह तीन चीजिए आपको लिखनी ही पड़े कि अगर आपको forever में success चाहिए ठीक है आपको goals लिखने पड़ेंगे कि अगर आप काम कर रहे हो तो आपको तीन मेने के बाद क्या क्या चीज़े आती है सबसे पहले ही company के बारे में company के प्रॉडक्स के बारे में company के profile के बारे में network marketing wellness industry aloe vera क्या क्या होता है इन सारी चीजों की ऊपर आपको information लेना पड़ेगा सबसे पहले चीज और notes भी बनाने पड़ेगे। ठीक है उसके बाद अगर मैं skills knowledge की बात करूँ तो वो कौन-कौन skills है जो कि forever living में आपको सीखना must है 2CC के बाद सबसे पहली चीज होती है list making skills उसके बाद होती है prospecting skills, lead generation skills, invitation skills, follow up skills, closing skills, objection handling skills, relation building skills यह जितने ही मैंने skills बता है न इन सभी चीजों के उपर आपको knowledge लेना शुरू कर देना आज से ही क्यूंकि यही वो सारे skills है जिसके वज़ा से आप forever living के अंदर में आपको क्या करना है आप पैसे कमा सकते हो इन ही skills के बज़ा से अगर आपके पास यह सारे skills नहीं है सिर्फ आपके पास basic knowledge है तो आप forever में grow नहीं कर पाऊगे बेसिक knowledge लेकर आज forever के अंदर में बहुत सारे ऐसे लोग मिल जाएंगे जिसके बास basic knowledge करनी है forever के trainings अपने seniors के trainings को अटेंड करना है आप जिस भी WhatsApp group में आड़ो उसमें आपको active रहना बहुत ज़्यादा जरूरी अगर आप active नहीं रहोगे तो आपके applying यह नहीं जान पाएंगे कि आप काम कर रहे हो यह नहीं कर रहे हो ओके उसके बाद आपको applying से connected रहना होता है daily basis पे अगर आप applying से disconnect हो जाओगे तो आप forever में गुरू नहीं कर पाओगे daily सुभा और रात को आपको अपने applying को call करना है तो आपको social media profiling पे ध्यान देनी है क्योंकि यह बहुत जादे इंस्टाग्राम के थूई होता है ठीक है इंस्टाग्राम का बहुत बढ़ा रोल है हमारे business को बढ़ानी में ठीक है तो आज से ही आपको अपनी profiling इंग करना है आपको अपनी खुद की DP लगानी है सबसे important आपको daily basis पे story लगानी है आपको highlights बनाना है daily basis पे आपको अच्छ डालें पोस्ट क्या डालें highlights कैसे बनाएं यह सारी चीज है आप अपने appliance से पूछो या तो फिर आप copy करना सुरू करो आप अपने appliance को कि वह क्या post डालते है ठीक है अगर आप अगर वह lifestyle की post डाल रहे है तो अभी आपके पस कोई भी lifestyle से लिटेट कोई फोड़ो नहीं होग बट उसके लाब आप motivation से लिटेट वेगर आप post डाल सकते हो कोई दिक्कत वाली बात में है ठीक है copy करो आप अपने appliance को देखो उन्होंने क्या highlights लगा रखा है या फिर आप अपने appliance से आप suggestion ले सकते हैं मेरे को क्या bio लगाना चाहिए क्या कैसे story लगानी चाहिए क्या से मे जरूरी है आपको रिल से बनाना कि जो दिखता हो ही बित्ता अपने खुद के रिल से बनाना इस्टार्ट करो ठीक है so I hope आपको यहां तक अच्छे समझ आ गया होगा कि 2 CC के बाद क्या करना है अब इससे भी ज्यादा important point जो अगर है ठीक है तो वह है सबसे पहले चीज लि लिष्ट बनाने से ठीक है सबसे पहला इस्टेज होता है लिष्ट मैकिंग तो आपको सबसे पहले आपको लिष्ट बनानी है जितने ज्यादा लोगों को आप जानते हो 100 200 300 400 लोगों को आप लिष्ट बनाओ प्रॉपर ठीक है जब आप उसको लिष्ट बना लोगे उसके चुल करना होता है अपने Webinars को दिखाने के विए कि जब वो हमारे Webinars को देखेंगे तभी हो जाके हमारे Business को ज्वाइन करेंगे तो उनको फिर क्या करना होता है इपी सेत पिर इंबिटेशन करना होता है 2CC के बाद लिश्ट बनाया होती है ठीक है so I hope आपको clear हो गया होगा कि 2cc के बाद क्या करना होता है अगर आपको समझा गया कि 2cc के बाद क्या करना होता तो आप मेरे को comment में जरूर बताना ठीक है और अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो ज्यादा ज्यादा आपने team members को share करें ताकि उनको ही पता